हेलो दोस्तों, मैं Aryan Tyagi और स्वागत है आपका हमारी एक और वीडियो में। भाई आज हम देख रहे हैं आपकी honda amaze, ठीक है। और जब इस प्राइस रेंज की हम बात करते हैं ना, तो यार आपके दिमाग में बहुत ही सारी गाड़ियाँ आ जाती हैं, क्योंकि ये छः लाख से दस लाख तक की रेंज ऐसी है, इस रेंज में भाई आपको हर एक गाड़ी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। आप इसमें हैचबैक भी ले सकते हो, आप इसमें सोनेट और वेन्यू इन सब पे भी जा सकते हो, और आप इस तरह की एक कॉम्पैक्ट सेडान भी ले सकते हो। तो बहुत ही ज़्यादा एक कंफ्यूजिंग प्राइस रेंज है यार, और इस वाले प्राइस सेगमेंट में अगर आप गाड़ी खरीद रहे हो तो आप सौ परसेंट कन्फ्यूज़ होने वाले हो। और अगर आप इस प्राइस रेंज में गाड़ी खरीद रहे हो तो इस गाड़ी को भी आपने हंड्रेड परसेंट कंसिडर करा होगा। तो भाई आज इसके बारे में बात करते हैं। इसके टोटल तीन वेरिएंट आते हैं आपका ई बेस वेरिएंट और फिर एस आता है, फिर आता है V X top end variant. भाई होंडा की सबसे अच्छी बात मुझे लगता है कि बहुत ही ना मिनिमल से अपना वेरिएंट रखते हैं, जिससे कस्टमर को चूज़ करने में बहुत ही आसानी हो जाती है। भाई अगर हम इसके इंजन ऑप्शन की बात करें तो आपको पेट्रोल डीजल दोनों में ही देखने को मिलती है। पेट्रोल में आपको बारह सौ इंजन देखने को मिलता है और डीजल में आपको पंद्रह सौ सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है। भाई जो आज हम इसका वेरिएंट देख रहे हैं, इसका एस वेरिएंट है, मिड वेरिएंट, और इसमें आपको अगर हेडलाइट की बात करें तो आपको हेलोजन हेडलैम्प देखने को मिलता है, और भाई इसमें आपको एलईडी पोजीशन लाइट भी देखने को मिल जाती है। फोग लैंप इसमें नहीं मिलते हैं, क्रोम का थोड़ा सा काम मिलता है ग्रिल पे। साइड की अगर बात करें तो भाई काफ़ी देखो सब फोर मीटर के अंदर आती है गाड़ी, इतनी लंबी नहीं है, ठीक है, पर अच्छी लगती है यार। देखो सेडान है, कॉम्पैक्ट सेडान है, अच्छी लगती है। पीछे से भी अगर लाइट्स वगैरह की बात करें तो एलईडीज में टेल लाइट देखने को मिलती है, उनकी बात करेंगे अच्छे से बाद में। पहले आप लुक देख लो एक बार इसका कैसा लगता है पीछे से देखने में। होंडा का लोगो भी आपको बीच में देखने को मिल जाता है, शार्क फिन एंटीना सब चीज़ आपको मिल जाती है। पीछे से अलग आते हैं एक बार, ठीक है, बाद में बात करेंगे। एक बार अंदर चल के देखते हैं, देखो ऐसी कुछ इसकी चाबी देखने को लगती है यार, बढ़िया एकदम चाबी है। एक चाबी ऐसी मिलती है रिमोट वाली, दूसरी आपकी नॉर्मल की मिलती है, उसमें रिमोट नहीं आता है दोस्तों, ठीक है। आइए एक बार अनलॉक करके अंदर चलते हैं। जैसे हम इसके गेट पे आते हैं तो भाई गेट देखो आप इसका, बहुत ही प्रीमियम इंटीरियर आपको देखने को मिल जाता है भाई। चारों पार विंडो, हर एक चीज़ आपको इसमें देखने को मिल जाती है, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में, ठीक है। प्रॉपर बेज कलर है यार ये, ठीक है, मतलब जैसा अल्ट्रोज में आता है ना उसमें थोड़ा वाइटिश आता है, ये प्रॉपर बेज है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर सिल्वर फिनिश है, ये भी काफ़ी अच्छी लग रही है भाई। प्रीमियमनेस की अगर बात करें ना, बहुत सही लग रहा है मुझे तो, ठीक है। देखो इधर की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको ओ आर वी एम का एडजस्ट करने का मिल जाता है, ठीक है। पीछे आपको लॉक अनलॉक का मिल जाता है, ठीक है। और पीछे आपको यहाँ पर पावर विंडो देखने को मिल जाती है, ग्रैब हैंडल आपको मिल जाता है। और नीचे की अगर बात करें, यहाँ पर आपको एक बोतल होल्डर, यहाँ पर स्पीकर देखने को मिल जाता है। बहुत ही सही ओवरऑल लग रहा है मुझे गेट्स का, ठीक है। अंदर देखो भाई ने थोड़ा काम करा रखा है, मेरे फ्रेंड की कार है यार ये, ठीक है। एक बार आप देख लो इसे अच्छे से। देखो यहाँ पे जैसे हम बैठते हैं ना यार, आपको एक अलग सी टच आपको देखने को लगती है, ठीक है। यार आप बोलोगे इसमें टच स्क्रीन सिस्टम इसमें तो नहीं आता, मैं बताऊंगा सारी कहानी क्या सिस्टम है क्या नहीं है। और सीट्स वगैरह भी ना इस गाड़ी की काफ़ी अच्छी लगती हैं यार देखने में, है ना। और ओवरऑल कैबिन में स्पेस भी काफ़ी ज़्यादा है यार। और देखो अगर स्टेयरिंग की बात करें तो स्टेयरिंग भी आपको बहुत अच्छा सा देखने को मिल जाता है, काफ़ी सिल्वर एसेंट के साथ, ठीक है। हमने ऑन कर लिया गाड़ी, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ सारी चीज़ें, देख लो आप इधर से पहले गाड़ी को। बेज कलर का काफ़ी ज़्यादा यूज़ है इस गाड़ी में, ब्लैक और बेज काफ़ी जो अट्रैक्टिव लगता है देखने में कलर। देखो इधर की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको एसी वेंट देखने को मिल जाता है भाई, ठीक है। और नीचे यहाँ पर आपको हेडलाइट लेवलिंग के लिए हेडलाइट लेवलर मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और नीचे की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको फ्यूल वगैरह के ऑप्शन दिख जाते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ पास से। फ्यूल और आपका बूट ओपनिंग के लिए भी यहीं से एक लीवर मिल जाता है, सब खींचोगे ऐसे आपका बूट ओपन हो जाएगा, ठीक है। अगर स्टेयरिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं म्यूजिक सिस्टम के, बीच में आपको होंडा का लोगो मिलता है, बहुत ही बेहतरीन। यहाँ पर आपको सिल्वर फिनिश के साथ पूरा मिलेगा।
और ये स्टेयरिंग कवर इसमें देखने को नहीं मिलता है, ये मेरे भाई ने बाहर से करा रखा है। अगर इसकी एमआईडी की बात करें तो काफ़ी अच्छी सी आपको एमआईडी देखने को मिल जाती है, जिसमें लेफ्ट साइड में आपका आरपीएम मीटर, बीच में आपकी छोटी सी डिजिटल एमआईडी देखने को मिल जाती है, राइट साइड में आपका स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाती हैं। भाई ने माइक लगवा रखा है यहाँ पर, ठीक है। ओवरऑल अगर बात करें काफ़ी अच्छी सी दिखने वाली गाड़ी है यार, अंदर से काफ़ी प्रीमियम आपको फील होता है बैठ के, ठीक है। ब्लैक ब्लैक नहीं है यार सारा इंटीरियर, अच्छा लगता है ओवरऑल अगर बात करें तो। इन एसी इवेंट्स वगैरह की बात बाद में कर लेंगे भाई, पहले इसकी बात करते हैं कीमत की। इसकी एक्स शोरूम कीमत है सात लाख सैंतालीस हज़ार, seven lakh forty seven thousand, ठीक है, जिसमें आपको भाई बारह सी सी पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, ठीक है, जो कि आपकी eighty eight B H P की पावर निकालता है। और भाई eighteen point six K M P L का कंपनी इसका माइलेज क्लेम करती है, जो कि काफ़ी अच्छा माना जाता है यार, ठीक है। भाई मैं इसे अच्छा किस लिए कह रहा हूँ, क्योंकि ये गाड़ी ना काफ़ी भारी है और ग्लोबल एनकैप में भाई इसे फोर स्टार रेटिंग मिली है, मजबूत गाड़ी है, और उसके बाद अगर एटीन के एम पी एल का माइलेज निकाल रही है ना भाई, बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। देखो पहले ऊपर हम चलते हैं, यहाँ की बात करेंगे बाद में, ठीक है। पहले आप देख लो यहाँ पर सारे एसी वेंट आपको देखने को दिख जाते हैं। पहले ऊपर से बात करते हैं, एसी वेंट मिल रहे हैं, नीचे आपको म्यूजिक सिस्टम देखने को मिलता है। ये वाला इसमें नहीं आता है भाई, इसमें ऐसा आता है जैसे आपकी स्क्रीन पे अभी दिख रहा होगा साइड में, ठीक है। भाई ने बाहर से लगवा रखा है, अपग्रेड करा लिया, ठीक है। बहुत से लोगों को शौक होता है भाई अपना टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम होन की गाड़ी में। और नीचे की अगर बात करें, यहाँ पर आपको मैनुअल एसी देखने को मिलता है, ठीक है। एसी हीटर सभी चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इधर की अगर बात करें, ये आपको एयर इनटेक आउटटेक का सिस्टम यहाँ पर मिल जाता है। नीचे आपको 12 वोल्ट का पावर सॉकेट देखने को मिल जाता है, जो कि नीचे से खुलता है। <laughs> और इधर की अगर बात करें, यहाँ पर आपको यूएसबी पोर्ट भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस मिलता है, बीच में भी यहाँ पर दो कप होल्डर आपको देखने को मिल जाता है। इधर की अगर बात करें तो five speed manual gear box आपको इसमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको कोई भी आर्मरेस्ट नहीं मिलता है, यहाँ पर आपको हैंड ब्रेक मिल जाता है। पीछे भी यहाँ पर भी आपको एक ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट देखने को मिल जाता है, तो चार्जिंग की दिक्कत आपको नहीं होने वाली है भाई, ठीक है। इधर की अगर बात करें, यहाँ पर वैनिटी मिरर देखने को मिल जाता है और इधर की साइड आपको कोई भी वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। बीच में आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा I R V में। यहाँ पर आपको ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है ठीक ठाक साइज़ का, ठीक है। देखो आप एक बार कलर देखो यार, इसका मुझे कलर सच में बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है, प्रॉपर बेज कलर हम इसे कहेंगे। मैंने ये आगे वाली सीट पूरी पीछे करी हुई है, अब मैं आपको पीछे चल के दिखाता हूँ उसमें कितना स्पेस बनता है यार, क्योंकि मुझे लग रहा है कि इसमें स्पेस गाड़ी में काफ़ी है। एक बार बैठ के देख लेते हैं कितना लगता है कितना नहीं, ठीक है भाई। पूरी साइड में ना पूरे कर्व हैं, इसमें बड़े मस्त लगते हैं। देखो इधर की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको पावर विंडो के ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर भी बेज का पूरा काम है, यहाँ पर बोतल होल्डर, यहाँ पर स्पीकर। और एक बार बैठ के देखते हैं भाई, आगे वाली सीट मैंने पूरी पीछे करी हुई है जितनी हो सकती थी, ठीक है। और भाई बहुत स्पेस मुझे इसमें देखने को मिल रहा है। मेरी हाइट पाँच आठ है और तब भी देख लो इसमें कितना स्पेस देखने को मिल रहा है, मतलब सफिशिएंट है यार। देखो आगे वाली सीट को अगर थोड़ा सा आगे करके चलाओगे ना तो पीछे बहुत स्पेस है। और यहाँ पर आपको भाई आर्म रेस्ट देखने को मिल जाता है, जिसमें दो कप होल्डर भी बेहतरीन से देखने को मिलता है। तो चार लोग आराम से लंबे टूर पर बैठ के जाओ, मैं हर वीडियो में ये चीज़ कहता हूँ, जिसमें बीच में आर्म रेस्ट रहता है भाई, मजे आते हैं पूरे। और देखो इस क्वेश्चन की हिस्ट्री मुझे नहीं पता कि भाई ये मिलता है नहीं मिलता है, ठीक है, ये आप कंफर्म कर लेना, ठीक है। भाई देखो अगर फ्रंट यहाँ से पीछे से देखोगे आप, इसका कैबिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने में लगता है। अगर आप इस गाड़ी को प्लान कर रहे हो ना यार, तो परफेक्ट लग रही है मुझे गाड़ी। यहाँ पर सारी जगह आपको ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाता है, ड्राइवर साइड भी मिलता है यार। अगर आप प्लान कर रहे हो ना आठ साढ़े आठ नौ लाख तक की गाड़ी, तो परफेक्ट गाड़ी है यार, ठीक है। भाई मेरे पास ऑल्ट्रोज है और मैंने जब ऑल्ट्रोज ली थी ना तो मेरी लिस्ट में दूसरी गाड़ी यही थी, ठीक है। मतलब अल्ट्रोज़ इसमें मैं कंफ्यूज था, फिर पापा को एक किसी वजह से पसंद नहीं है, उनको वो पसंद आ गई, टाटा की गाड़ी थी तो उन्होंने वो ले ली, वरना मैं इसी गाड़ी को लेता यार, बहुत परफेक्ट मुझे गाड़ी लगती है, ठीक है। आप इसकी लाइट्स देखो यार, पीछे से क्या बेहतरीन लगती हैं। इसमें आपको सी शेप में भाई एलईडी टेल लाइट देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छी लगती हैं। और बीच में आपको इसमें होंडा का लोगो भी देखने को मिल जाता है अमेज की बैजिंग के साथ, ठीक है। और नीचे की अगर बात करें, यहाँ पर आपको चार रिवर्स पार्किंग सेंसर भी इसमें देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपकी गाड़ी को ठुकने से कहीं ना कहीं बचा लेंगे पीछे बैक करते हुए, ठीक है। भाई देखो पीछे इसमें वाइपर वॉशर डिफॉगर नहीं आते हैं, लेकिन आपको इसमें शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है, वो डंडी वाला नहीं आता है। अगर इसके बूट स्पेस की बात करें, देखो यहाँ पर पहले लाइट देखो भाई आप, यहाँ पर आपको लाइट प्रॉपर देखने को मिलती है और उसमें बूट स्पेस भाई 420 लीटर का देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ठीक ठाक साइज़ का आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। अंदर की फिनिश भी काफ़ी अच्छी है, स्पेयर व्हील भी आपको मिल जाता है फोर्टीन इंचेस ही। ये चीज़ भी मुझे काफ़ी सही लगी यार इस गाड़ी की, कि इसमें जो स्टपनी में टायर दे रखा है ना, वो भी सेम साइज़ का ही है जो इसमें टायर लगे हैं, फोर्टीन इंच ही है। वरना ज़्यादातर गाड़ियों में ना स्टपनी वाला टायर एक इंच कम होता है, ठीक है। मैं देखो गाड़ी कैसी लग रही है यार आपको, मुझे पर्सनली अगर मेरे से पूछो ना, देखो गाड़ी देखो यार आप इसकी, इतनी स्लीक डिज़ाइन, इतना स्लीक लाइट इसकी, मतलब हर चीज़ बड़ी परफेक्ट सी लगती है मुझे तो इस गाड़ी की। बोनट वगैरह काफ़ी लंबा। तो यार गाड़ी कैसी लगी आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, और यार ऐसे ही प्यार दिखाते रहो यार। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।